प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
26 अक्टूबर शनिवार। पहला पाठ एफेसियों के नाम संत पौलुस का पत्र, अध्याय चार, पद संख्याएँ सात से सोलह। मसीह हमारे शीर्ष हैं और उनसे समस्त शरीर को बल मिलता है। मसीह ने जिस मात्रा में देना चाहा, उसी मात्रा में हम में प्रत्येक को कृपा प्राप्त हुई है। इसलिए धर्म ग्रंथ कहता है, वह ऊंचाई पर चढ़ा और बंदियों को ले गया, उसने मनुष्यों को दान दिए। वह चढ़ा, इसका अर्थ यह है कि वह पहले पृथ्वी के निचले प्रदेश में उतरा। जो उतरा वह वही है जो आकाश से भी ऊंचे चढ़े, जिससे वह सब कुछ परिपूर्ण कर दे। मसीह ने कुछ लोगों को प्रेरित, कुछ को नबी, कुछ को सुसमाचार प्रचारक और कुछ को चरवाहे तथा आचार्य होने का वरदान दिया। इस प्रकार उन्होंने संतों को सेवा कार्य के लिए नियुक्त किया, जिससे मसीह के शरीर का निर्माण उस समय तक होता रहे जब तक हम विश्वास तथा ईश्वर के पुत्र के ज्ञान में एक नहीं हो जाएं और मसीह की परिपूर्णता के अनुसार पूर्ण मनुष्यत्व प्राप्त न कर लें। इस प्रकार हम बालक नहीं बने रहेंगे और भ्रम में डालने के उद्देश्य से निर्मित धूर्त मनुष्यों के प्रत्येक सिद्धांत के झोंके से हम विचलित होकर बहकाए नहीं जाएंगे। हम प्रेम से प्रेरित होकर सत्य बोलें और इस तरह मसीह की परिपूर्णता प्राप्त करें।
वह हमारे शीर्ष हैं और उनसे समस्त शरीर को बल मिलता है। वह शरीर अपनी सब संधियों की सहायता से सुसंगठित होकर प्रत्येक अंग की समुचित सक्रियता से अपनी परिपूर्णता तक पहुंचाता और प्रेम द्वारा अपना ही निर्माण करता है। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार प्रभु यीशु का पवित्र सुसमाचार तेरहवां अध्याय पद संख्याएँ एक से नौ तक। उस समय कुछ लोग यीशु को उन गलीलियों के विषय में बताने आए जिनका रक्त पिलातुस ने उनके बलि पशुओं के रक्त में मिला दिया था। यीशु ने उनसे कहा, क्या तुम समझते हो कि यह गलीली अन्य सब गलीलियों से अधिक पापी थे, क्योंकि उन पर ही ऐसी विपत्ति पड़ी? मैं तुमसे कहता हूँ, ऐसा नहीं है, लेकिन यदि तुम पश्चाताप नहीं करोगे तो सब के सब उसी तरह नष्ट हो जाओगे। अथवा क्या तुम समझते हो कि सिलोआम की मीनार के गिरने से जो अठारह व्यक्ति दबकर मर गए, वे यरूशलेम के सब निवासियों से अधिक अपराधी थे? मैं तुमसे कहता हूं, ऐसा नहीं है, लेकिन यदि तुम पश्चाताप नहीं करोगे तो सब के सब उसी तरह नष्ट हो जाओगे। तब यीशु ने यह दृष्टांत सुनाया, किसी मनुष्य की दाखबारी में एक अंजीर का पेड़ था, वो उसमें फल खोजने आया, परंतु उसे एक भी नहीं मिला। तब उसने दाखबारी के माली से कहा, देखो, मैं तीन वर्षों से अंजीर के इस पेड़ में फल खोजने आता हूं, किंतु मुझे एक भी नहीं मिलता। इसे काट डालो, यह भूमि को क्यों छेके हुए हैं? परंतु माली ने उत्तर दिया, मालिक, इस वर्ष भी इसे रहने दीजिए, मैं इसके चारों ओर खोद कर खाद दूँगा। यदि यह अगले वर्ष फल दे तो अच्छा, नहीं तो इसे काट डालिएगा। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रीस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाइयों बहनों, आज का पहला पाठ जो संत पौलुस का एफेसियों के नाम पत्र से लिया गया है, उसमें हम सुनते हैं, पौलुस कहते हैं कि मसीह ने कुछ लोगों को प्रेरित, कुछ को नबी, कुछ को सुसमाचार प्रचारक और कुछ को चरवाहे तथा आचार्य होने का वरदान दिया। इस प्रकार उन्होंने सेवा कार्य के लिए संतों को नियुक्त किया, जिससे मसीह के शरीर का निर्माण तब तक होता रहे जब तक हम विश्वास तथा ईश्वर के पुत्र के ज्ञान में एक नहीं हो जाएँ और मसीह की परिपूर्णता के अनुसार पूर्ण मनुष्यत्व प्राप्त न कर ले। मेरे प्रिय भाइयों बहनों, मसीह ने सेवा कार्य के लिए संतों को नियुक्त किया। जो भी संत नियुक्त किए गए हैं अलग-अलग पदों पर, चाहे वो शिक्षक हो, चाहे सुसमाचार के प्रचारक हो, समाज में चरवाहे हो या आचार्य हो, जो भी पद पर हैं, उनके कार्य का, उनके पद का, उनके जिम्मेदारी का एकमात्र उद्देश्य है कि वे सेवा कार्य करें। और प्रभु यीशु अपने शिष्यों को भी ये बताते हैं कि मैं सेवा पाने के लिए नहीं, मैं सेवा करने के लिए आया हूं। और हम सभी उनके अनुयायी हैं। हमें जो पद पर आसीन हैं, जो भी, आ, हम हैं, हम सभी सेवा कार्य के लिए बुलाए गए हैं। इस सेवा कार्य का उद्देश्य क्या है? पौलुस आगे कहते हैं, जिससे मसीह के शरीर का निर्माण होता रहे। यानी मसीह का शरीर यानी कलीसिया का निर्माण होता रहे। कलीसिया का मतलब वो सभा जो बुलाई गई है, वो मंडली जो विश्वासियों की मंडली है, विश्वासियों का समुदाय है, उसका निर्माण हो जाए। और ये निर्माण किस तरह होगा और उसका लक्ष्य क्या है? जब तक हम विश्वास तथा ईश्वर के पुत्र के ज्ञान में एक नहीं हो जाएँ और मसीह की परिपूर्णता के अनुसार पूर्ण मनुष्यत्व प्राप्त न कर ले। मसीह के शरीर का निर्माण तब तक होता रहे, कब तक? दो कार्य जब पूरा हो जाएँगे। सबसे पहले कि हम विश्वास तथा ईश्वर के पुत्र के ज्ञान में एक नहीं हो जाए। दो कार्य हैं, एक तो विश्वास में हम एक हो जाए और यीशु मसीह के बारे में ईश्वर के पुत्र के ज्ञान को प्राप्त करके हम एक हो जाए। हमें यीशु मसीह के बारे में जानकारी हासिल करनी है कि यीशु मसीह हमारे मुक्तिदाता के रूप में आए और उतना ही नहीं, यीशु मसीह के शिष्यत्व का एक खास उद्देश्य है। वो क्या है हमें समझना है। वो आगामी शब्दों में लिखा है, और मसीह की परिपूर्णता के अनुसार पूर्ण मनुष्यत्व प्राप्त कर ले। मसीह की परिपूर्णता ही मनुष्यत्व है, इंसानियत ही मसीह की परिपूर्णता है। परिपूर्णता क्या है? प्रिय भाइयों बहनों, अक्सर हम चर्चा करते हैं पूर्णता क्या है। मत्ती के सुसमाचार के पांचवें अध्याय के 43 से लेकर 48 तक जो प्रभु यीशु पर्वत पर प्रवचन देते हुए उस अंश के आखिरी शब्दों में लिखा है, तुम पूर्ण बनो जैसे तुम्हारा स्वर्गिक पिता पूर्ण है। पूर्णता या परिपूर्णता क्या है? लोग कहते हैं चार पांच तरीके के पूर्णता है। सबसे पहले फिजिकल परफेक्शन यानी शारीरिक पूर्णता, हमारे शरीर में किसी तरह की विकलांगता ना हो, हम स्वस्थ रहे और हम अच्छे कार्य कर सके अपने स्वस्थ शरीर के साथ, यह फिजिकल परफेक्शन है। दूसरा है मेटाफिजिकल परफेक्शन, कि हमारी तात्विक पूर्णता, हमारी सोच में, हमारे जीवन के बारे में दर्शन में तात्विक पूर्णता, यह मेटाफिजिकल परफेक्शन। तीसरा है परफेक्शन ऑफ ऑर्डर, यानी व्यवस्थापूर्ण पूर्णता, यानी हमारे कार्य करने की शैली और हमारा डिसिप्लिन, हमारे दिन प्रतिदिन के समय के अनुसार, अनुशासन के अनुसार हम कार्य करें, उसे परफेक्शन ऑफ ऑर्डर कहा जा सकता है। चौथा है परफेक्शन ऑफ बिहेवियर, यानी सद्गुणों की पूर्णता, हमारे अंदर किसी तरह का अवगुण ना हो, हमारे व्यवहार अच्छा हो, हमारे रिश्ते अच्छे हो, ये सारी बातें। लेकिन प्रभु यीशु जब कहते हैं तुम पूर्ण बनो जैसे तुम्हारे स्वर्गिक पिता पूर्ण हैं, वो किस तरह के परफेक्शन को चाहते हैं? स्वर्गिक पिता की तरह उदार दिल वाले बन जाएं। परफेक्शन ऑफ लार्ज हार्टेडनेस, क्योंकि उसके पहले प्रभु यीशु कहते हैं जब तुम्हारे स्वर्गिक पिता वर्षा भेजते हैं तो वो धर्मी और विधर्मी दोनों पर बराबर वो वर्षा पड़ती है। सूरज की रोशनी यहूदी और गैर यहूदी अन्य धर्मों के लोगों पर भी आ, वो रोशनी पड़ती है। तो उसी तरह सबको अपनाएँ, समता की दृष्टि से सबको देखे, किसी को पराया ना समझे। आगे यीशु दो सवाल पूछते हैं, यदि तुम अपने ही भाइयों से प्रेम करोगे तो कौन सा पुरस्कार तुम्हें मिलेगा? प्रेम करो सबसे। और यदि तुम अपने ही जाति के लोगों को अभिवादन करोगे या नमस्कार कहोगे तो स्वर्ग में तुम्हें किस तरह का पुरस्कार मिलेगा? कौन सा बड़ा कार्य करते हो? कहने का तात्पर्य, तुम उदार बनो, हृदय की विशालता का परिचय दो। यही परफेक्शन है, यही पूर्णता है, यही परिपूर्णता की बात पौलुस भी कहते हैं। मसीह की परिपूर्णता के अनुसार पूर्ण मनुष्यत्व प्राप्त कर ले। पूर्ण मनुष्यत्व, तो तुम्हारी इंसानियत इसी में है कि तुम उदार बनो, अपने दृष्टिकोण को बदलो, किसी को पराया ना समझो। आज के इस पाठ में हम सुनते हैं, चौदहवें पद पर लिखा है, इस प्रकार हम बालक नहीं बने रहेंगे और भ्रम में डालने के उद्देश्य से निर्मित धूर्त मनुष्यों के प्रत्येक सिद्धांत के झोंके से विचलित होकर बहकाए नहीं जाएँगे। मसीह की वो परिपूर्णता, वही उदार सिद्धांत यदि हम में है, किसी को पराया या गैर ना समझे, तो हम पूर्णता को प्राप्त करेंगे। क्योंकि आज के जमाने में हमें एक दूसरे से अलग करने के लिए विद्वेष की बातें, नफरत की बातों का प्रचार किया जाता है। इसीलिए पौलुस कहते हैं, हम बालक नहीं बने रहेंगे और भ्रम में डालने के उद्देश्य से निर्मित धूर्त मनुष्यों के प्रत्येक सिद्धांत के झोंके से विचलित होकर बहकाए नहीं जाएँगे, बहकाए नहीं जाएँगे, गुमराह नहीं किए जाएँगे, गलत प्रचार में हम बहकाए ना जाएँ। हमें जरूरत है, जो आगे कहते हैं पंद्रहवें पद पर, हम प्रेम से प्रेरित होकर सत्य बोले और इस तरह मसीह की परिपूर्णता प्राप्त करें। आगे कहते हैं, और उनसे समस्त शरीर को बल मिलता है वो शरीर अपनी सब संधियों द्वारा सुसंगठित होकर प्रत्येक अंग की समुचित सक्रियता से अपनी परिपूर्णता तक पहुंचता और प्रेम द्वारा अपना निर्माण करता है। कौन? मसीह, जो हमारे शीर्ष हैं, जो हमारा सिर है, वो हमारे पूरे शरीर को, यानी शरीर हमारी कलीसिया रूपी समुदाय को, हमारे शरीर को मसीह जोड़ता है, प्रेम में जोड़ता है, प्रेम द्वारा अपना निर्माण करता है। तो समता के शरीर का निर्माण, समता मूलक समुदाय, जहां कोई गैर बराबरी ना हो, कोई भेदभाव ना हो, सबको हम समदृष्टि से देखें, ऐसे समाज के निर्माण के लिए हम सभी मसीह के एक-एक शिष्य बुलाए गए हैं। आज के सुसमाचार में हम ये सुनते हैं कि गलीलिया के कुछ लोग यीशु के पास आए और उन गलीलियों के विषय में बताने आए जिनका पिलातुस ने, अ, बड़ी क्रूरता से उनकी हत्या कर दी थी और उनके बलि पशुओं के रक्त में उनका रक्त मिला दिया था। और यीशु एक दूसरी त्रासदी के बारे में सुनाते हैं, जहां सिलोआम के मीनार ढहने के कारण 18 लोग मारे गए। ये त्रासदियां दूसरों पर दोष लगाने का कारण ना बने, बल्कि अपने जीवन के बारे में सोचने समझने का ये अवसर है। त्रासदियां होती हैं, कुछ तो मनुष्य की क्रूरता के कारण, कुछ, अ, प्राकृतिक आपदा के कारण। इन दिनों दाना नामक एक, अ, साइक्लोन, एक चक्रवात, ये तूफान आने वाला है, उससे भी बहुत नुकसान होगा। इस तरह के बहुत सारे नुकसान, त्रासदियां होती रहती है। किसी पर दोष लगाने का नहीं, लेकिन हमें व्यक्तिगत रूप से, सामुदायिक रूप से हम जो जीवन जी रहे हैं, प्रकृति के साथ हमारा रिश्ता है, उस पर सोचने और पश्चाताप करने, जीवन को बदलने, जीवन की शैली को बदलने का ये अवसर है। प्रभु यीशु, जिस तरह हम प्रकाशना ग्रंथ के 22वें अध्याय के 7वें पद पर यीशु कहते हैं, मैं शीघ्र ही आऊंगा, देखो मैं शीघ्र ही आऊंगा। प्रभु यीशु आने वाले हैं। हम विश्वासियों का यही भरोसा है, प्रभु जल्दी ही आने वाला है।
समय नहीं है, हमें तैयार रहना है, हमें कार्य करना है। अल्पावधि में भी हमें अधिक फल उत्पन्न करना है। आजीवन हम बिना कोई फल उत्पादित किए रह नहीं सकते, हम आलस्य का जीवन नहीं रह सकते। इसीलिए प्रभु यीशु अपने प्यार और करुणा को हमें देना चाहते हैं। यीशु के प्यार और करुणा को प्राप्त करके हम जिस तरह यीशु हमें अपनी ओर खींच लेते हैं, हम यीशु को अपने साथ रखें और यीशु की ओर हमें अपने आप को बढ़ाना होगा। हम उसके लिए अपने हृदय के बंद दरवाजे खोल दें प्रार्थना के माध्यम से और यीशु के वचनों को सुनकर और अपनी अंतरात्मा की जांच करते हुए प्रतिदिन यीशु के पास बैठे और उन्हें हमारे जीवन के अच्छे बागवान, अच्छे माली बनने दे, वो अनुमति दे ताकि वो हमें परिवर्तित करे। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे प्यारे प्रभु यीशु के लिए, जो हमें मनुष्यत्व की परिपूर्णता के लिए, मसीह की परिपूर्णता के लिए हमारा आह्वान करता है। प्रभु, वो परिपूर्णता तब होगी जब हम फल उत्पन्न करेंगे। प्रभु, हम ये मानते हैं कि यीशु हमें अवसर देते हैं, वो क्षमाशील प्रभु है। प्रभु हमें कृपा दे कि हम यीशु के साथ रहकर यीशु के सानिध्य का अनुभव करते हुए उन्हें ये अवसर दे और उनके स्पर्श का अनुभव करते हुए और उनके प्रेम और करुणा का अनुभव करते हुए हम परिपूर्णता प्राप्त करें, फल उत्पन्न करें और उन फलों को दूसरों के साथ साझा करके दूसरों की भलाई के लिए इनका उपयोग कर सके। ये प्रार्थना करते हैं क्रिस्त हमारे प्रभु के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।